जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.2 का क्वेश्चन नंबर फोर। इसमें हमें बोला गया है कि जिनके वर्गों को जोड़ने पर हमें दो ऐसी संख्याएँ ढूंढनी हैं जिनके वर्गों को जोड़ने पर तीन सौ पैंसठ आंसर मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। माना दो क्रमिक पूर्णांक हैं x और x plus one, ठीक है। अब उनके वर्गों का योग, तो वर्ग x का भी वर्ग कर देंगे और x plus one का भी वर्ग कर देंगे, तो वर्गों का योग तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे x plus one पे होल स्क्वायर है, that means ये फार्मूला बन रहा है a square plus b square plus two a b. तो ए स्क्वायर देखो, ए क्या है x, तो ए स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी कि वन का वर्ग, तो वन का वर्ग तो वन ही होगा, और ये टू ए बी तो टू और ये ए बी तो गुणा हो जाएगा तो टू एक्स, ठीक है। कह रहे हैं वर्गों का योग करने पर, योग कर दिया, क्या मिलना चाहिए तीन सौ पैंसठ, ये हमें क्वेश्चन में दिया गया है इसलिए हमने यहाँ तीन सौ पैंसठ लिख दिया। X square plus x square two x square, two x plus one, ये हमने एक सीरीज़ बना दी because द्विघात समीकरण बन रहा है यहाँ पर, ठीक है। अब ये एज it is तीन सौ पैंसठ का करेंगे पक्षांतरण, तो ये प्लस का है अभी तो माइनस का हो जाएगा बराबर zero. Two x square two x, तीन सौ पैंसठ में से एक को माइनस किया, तीन सौ चौंसठ बराबर ज़ीरो। अब इन सब में से हम दो कॉमन ले सकते हैं क्योंकि सभी नंबर इवन है। तो देखो यहाँ पे कॉमन ले लिया, तो यहाँ बचा x square plus x minus एक सौ बयासी। अब ये हमारा द्विघात समीकरण बन चुका है। अब यहाँ पे हमें निकालने हैं अवयव, ठीक है। तो अवयव निकालने के लिए आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की करते हैं गुणा। एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं है, that means one है, तो यहाँ वन लिख देंगे और एक सौ बयासी, एक सौ बयासी एकम एक सौ बयासी। अब एक सौ बयासी का एलसीएम, तो दो से किया नाइन्टी वन, सात से किया तेरह, तेरह से किया तो वन। एलसीएम निकालना आपको प्रैक्टिस से ही आएगा, आपको बार बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ, अब देखो इस टू एक्स, सॉरी इस एक्स के वन एक्स है ये, ठीक है, इस एक्स के यानी कि वन के ऐसे दो टुकड़े करने हैं कि प्लस माइनस करने पर वन आए और गुणा करने पर एक सौ बयासी आए, जो हमारा यहाँ पर आया था, ठीक है। प्लस करने पर, प्लस या माइनस कुछ भी हो सकते हैं, प्लस या माइनस करने पर वन एक्स आए और गुणा करने पर आए एक सौ बयासी। तो देखो हम एलसीएम पे चलते हैं, सात दूनी चौदह, चौदह और तेरह, यदि चौदह में से तेरह घटाते हैं तो हमें मिलता है वन, और यदि चौदह और तेरह को गुणा करते हैं तो हमें मिलता है एक सौ बयासी। तो हमारे अवयव आ चुके हैं प्लस चौदह एक्स। हाँ, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है, जो निशान यहाँ है वही निशान बड़े नंबर का होना चाहिए। चौदह और तेरह में से बड़ा है चौदह, इसलिए प्लस चौदह एक्स, क्योंकि यहाँ प्लस है, ठीक है। तो ये हमारे अवयव आ गए। एक्स इन दोनों में से कॉमन लेंगे एक्स, तो यहाँ हो जाएगा एक्स प्लस चौदह, जो यहाँ ब्रैकेट में है वो यहाँ आना चाहिए। इन दोनों में से कॉमन लेंगे माइनस तेरह, ठीक है। अब एक बारी एक्स प्लस चौदह और एक बारी एक्स माइनस तेरह बराबर ज़ीरो। अब इन दोनों के शून्य निकालेंगे तो शून्य के लिए एक्स प्लस चौदह बराबर ज़ीरो, चौदह का पक्षांतरण तो माइनस चौदह, एक्स माइनस तेरह बराबर ज़ीरो, तेरह का पक्षांतरण तो तेरह। अब x बराबर माइनस चौदह धन पूर्णांक नहीं है क्योंकि यहाँ पे माइनस है, तो x बराबर तेरह हमारा आंसर होगा, ठीक है। हमने क्या माना था, x माना था और x plus one, तो x हो गया तेरह क्योंकि ये ऋणात्मक नहीं हो सकता, और x plus one यानी कि तेरह प्लस वन चौदह, ठीक है। अब इन दोनों को यदि हम जोड़ते हैं तो हमें मिलता है सत्ताईस, और इन दोनों को गुणा करते हैं तो हमें मिलता है एक सौ बयासी। ओके, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।